भगवान भक्तों के वश में हो करके अलग-अलग अवतार धारन कर लेते। भगवान को आकार आकरती देना आसान नहीं है। क्योंकि वो स्वतंत्र है। स्वतंत्र को बद्य बनाना बड़ा मुश्किल काम है पर भक्तों ने अपनी भक्ती से इसको भी संभव कर देखा है। तो ये भगवान की सहजता है कि वो भक्तों के लिए वैसे बन जाते हैं सहज। है नहीं सहज। पर भक्तों के लिए भगवान सहज। योगियों के लिए सहज नहीं है। योगियों को तो भाराज कितने कठिन कठिन परिश्रम करके भगवान को पाना पड़ता है। बड़ी कई बार ऐसा आता है, ठंड में एकदम किदारवद्री के सामने बैठ करके साधन करते हैं, आग बंद करके ध्यानस्त रहते हैं, शरीर जम जाता है, पहले के जम आने में तो ऐसी ऐसी साधना होती थी, ऐसी भजन साधन पद्धिती होती थी, शरीर में तब करते करते चीठिया बिल बना लेती थी, और उस आदमी को पता नहीं चलता था, दीवक लग जाता था शरीर, मतलब हो जो एक मिट्टी का सा घर होता है, वैसा शरीर के आसपास, क्योंकि योगों योगों से बैठे हैं, पता ही नहीं है, स्वास रोके, पानी, भूख सब रोके, उसके बाद भी भ इतना सहज भगवान को पाना, जब ते रो, हरे कृष्ण, हरे कृष्ण, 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 हरे हरे, हरे राम, हरे राम, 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 हरे हरे, सादर जप हूँ, अनंग राती, तुम पुनी राम, राम, दिन राती, जैसे महादेव जबते हैं, 88,000 वर्ष की समाधी लग गई बैठे बैठे बर राम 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 88,000 वर्ष की समाधी 88,000 वर्ष बैठकर के बर रामी राम जपे जा रहे तो ही आप और युगन ते कमल नैन ने कल्युग बहु कृपा करी नाभा जी कहते हैं भक्तमाल जी में बक्तमाल उठा के पढ़वा इतने दिव्य दिव्य चरित रहें कल्युक के लोगों के जिनों ने भगवान को ऐसे सहजता में पालिया सहज सही पालिया धन्ना जाट कर्मा भाई कर्मेती भाई तो भगवान तो आकार ले लेते अपने भक्त के भाव अनुसार 23 अवतार भगवान ने धारन किया 24 मा कल की अवतार भगवान धारन करेंगे